हेलो नमस्कार साथियों, जय हिंद। Study Exam Academy परिवार में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान की प्रमुख बावड़ियाँ। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आप राजस्थान का कोई भी एग्ज़ाम दे देना, उसमें बावड़ियों से संबंधित एक ना एक प्रश्न एग्ज़ाम में पूछा ही जाता है। तो क्यों ना आज राजस्थान की जितनी भी बावड़ियाँ हैं उन सभी के बारे में हम ट्रिक के साथ चर्चा करते हैं। तो ये वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बनाया गया है। वीडियो को अंत तक देखना, अच्छा लगा है तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करना। तो बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। इससे पहले अपने चैनल पर जो भी जितने भी विद्यार्थी राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक नया टॉपिक महिला एवं बाल अपराध से संबंधित क्लास होती है शाम को सात बजे। यदि आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर ले और उस क्लास को ज्वाइन कर लेना। पहले वाले वीडियो भी देख लेना, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और सुबह मॉर्निंग में हमारी राजस्थान करंट जीके की क्लास होती है। दो दिन से वो क्लास लगातार हो रही है। ये दोनों वीडियो आप देखना चैनल पर जाकर, क्योंकि उनसे रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलते हैं आज के अपने इस टॉपिक की ओर। सबसे पहले हम बावड़ी के बारे में जानते हैं कि बावड़ी होती क्या है। कई बार जो सिटी में बच्चे रहते हैं उनको पता नहीं रहता है कि बावड़ी क्या होती है। तो सबसे पहले हम इसके बारे में चर्चा करते हैं। राजस्थान में बावड़ी या उसको बाव भी बोलते हैं, बावड़ी को बाव भी बोला जाता है। इसका तात्पर्य एक विशेष प्रकार के जल स्थापत्य से है जिसमें एक गहरा कुआं या एक कुंड होता है। एक गहरा कुएं की तरह एक कुंड होता है। इसमें पानी की सतह तक जाने के लिए, जैसे कुएं में तो क्या करते हैं, बाल्टी अंदर डुबोनी पड़ती है रस्सी से, लेकिन बावड़ी के अंदर अंदर जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी होती है और इन पर अलंकृत द्वार होते हैं, सुंदर तोरण और देवी देवताओं की प्रतिमाएं इसके ऊपर बनाई जाती है। बावड़ियों का प्रचलन राजस्थान एवं गुजरात में सबसे अधिक है। सबसे अधिक बावड़ियाँ कहीं है तो राजस्थान और गुजरात में है। और सर्वप्रथम बावड़ी का निर्माण राव जोधा ने करवाया था। जोधपुर के शासक राव जोधा ने सबसे पहले बावड़ी का निर्माण करवाया था। यह सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है यहाँ पर। अब बढ़ते हैं अपने आज जितनी भी बावड़ियाँ हैं सब के बारे में डिटेल के साथ जानेंगे हम। बहुत ही महत्वपूर्ण अपना ये विषय है, अंत तक देखना वीडियो को। हमारे चैनल पर इतने महत्वपूर्ण जुगलबंदी से संबंधित, साकुन जौहर से संबंधित वीडियो डाले गए हैं। वीडियो को आप देखो, एक बार ज़रूर देखो उनको, क्योंकि इतनी महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी आपको जितने आज ने आज तक आपने नहीं देखे ऐसे प्रश्न मिलेंगे और वही प्रश्न उसी प्रकार के प्रश्न एग्जाम में आते हैं। आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाना।
तो आभानेरी बावड़ी कहाँ पर स्थित है? अपना पहला प्रश्न है। ए है दौसा, बी है बूंदी, सी है जोधपुर और डी है जालोर। तो आभानेरी बावड़ी स्थित है, इसका सही उत्तर होगा दौसा। ए राइट आंसर है। जो ये आभानेरी बावड़ी है इसके बारे में कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या दो, बाई जी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? अतः बाई जी की बावड़ी है बनेड़ा भीलवाड़ा के अंदर। इसका सही उत्तर होगा ए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान में सर्वाधिक बावड़ियां किस जिले में है? ए है कोटा, बी है उदयपुर, सी है भीलवाड़ा और डी है बूंदी। तो राजस्थान में सर्वाधिक बावड़ियां हैं बूंदी जिले में। इसका सही उत्तर डी होगा। बूंदी को छोटी काशी भी कहा जाता है और इसमें सैकड़ों बावड़ियां हैं, इसलिए बूंदी शहर को step wells of city, step wells of city के नाम से भी बूंदी को जाना जाता है। और बूंदी में कौन कौन सी बावड़ियां हैं उन सब के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जितनी भी बूंदी के अंदर बावड़ियां हैं। प्रश्न संख्या चार, राज्य में नौलखा बावड़ी किस जिले में स्थित है? नौलखा से संबंधित बहुत सारे प्रश्न बनते हैं एग्जाम में। तो नौलखा से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं, नौलखा महल कहाँ पर है, नौलखा बावड़ी कहाँ पर है, नौलखा सरोवर कहाँ पर है, नौलखा दरवाजा कहाँ पर है, नौलखा महल कहाँ पर है, इन सबसे सभी से संबंधित जो हमारा वीडियो है वो पहले से दो तीन वीडियो बनाए गए हैं। उन वीडियो को आप जाकर ज़रूर देखना। वीडियो चैनल में जाकर बहुत ही गजब की ट्रिक्स के साथ बताए गए हैं। तो राज्य में नौलखा बावड़ी स्थित है, इसका राइट आंसर होगा बी डूंगरपुर। नौलखा बावड़ी है डूंगरपुर में। उस वीडियो में ट्रिक के साथ बताया गया है नौलखा से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, बिनोता की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है जैसलमेर, बी है बाड़मेर, सी है चित्तौड़गढ़, डी है करौली। तो बिनोता की बावड़ी है चित्तौड़गढ़ में, इसका सही उत्तर होगा सी। जो नौलखा की बावड़ी थी डूंगरपुर में, इसके बारे में मैं बता देता हूं आपको कि जो राजा आसकरण की रानी पिरमल दे, जो राजा आसकरण की देवी पिरमल देवी थी, उसके द्वारा इस नौलखा बावड़ी का निर्माण डूंगरपुर में करवाया गया था।
और बिनोता की जो बावड़ी है चित्तौड़गढ़ में, इसका निर्माण करवाया था सूरज सिंह सूरज सिंह शक्तावत ने इसका निर्माण करवाया था। और बिनोता बावड़ी के उत्तर में विशाल दरवाजा है जिसे हाथी दरवाजा भी कहा जाता है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि हाथी दरवाजा किस बावड़ी के उत्तर दिशा में है या किस बावड़ी के पास में स्थित है, तो ये बिनोता बावड़ी है चित्तौड़गढ़ में, जिसके उत्तर में एक विशाल दरवाजा है जिसे हाथी दरवाजा कहा जाता है। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या छः, लंबी बावड़ी कितने मंजिल की बावड़ी है? सबसे पहले तो आपको यही नहीं पता होगा कि लंबी बावड़ी कहाँ पर है। तो लंबी बावड़ी धौलपुर में है, ध्यान रखना, लंबी बावड़ी है अपनी धौलपुर में। और ये सात मंजिला बावड़ी है, इसका सही उत्तर सी होगा। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सात है, पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? पन्ना मीणा की बावड़ी ए है बीकानेर, बी है बारा, सी है आमेर, डी है झुंझुनू। तो पन्ना मीणा की बावड़ी तो स्थित है आमेर जयपुर में, इसका सही उत्तर सी होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या आठ, मेड़तनी बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है झुंझुनू, बी है सीकर, डी सी है कोटा, डी है बारा। तो मेड़तनी बावड़ी तो झुंझुनू में स्थित है, इसका सही उत्तर होगा ए। मेड़तनी बावड़ी, इसका निर्माण झुंझुनू के अधिपति शार्दुल सिंह, उनके मरने के बाद उनकी जो तीसरी रानी थी बखत कंवर, उनकी तीसरी पत्नी बखत कंवर ने अपने पति की याद कायम रखने के लिए पीपली चौक तथा मनसा देवी के मंदिर के बीच इसका निर्माण करवाया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये मेड़तनी बावड़ी का एग्जाम में कई बार प्रश्न आया हुआ है कि इसका निर्माण किसने करवाया था, नहीं पता है कई विद्यार्थियों को। तो इसका निर्माण करवाया था शार्दुल सिंह की पत्नी बखत कंवर ने। प्रश्न संख्या नौ, तापी बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है जयपुर, बी है नागौर, सी है भरतपुर और डी है जोधपुर। तो तापी बावड़ी कहाँ पर है? इसका सही उत्तर होगा डी जोधपुर। जोधपुर में जितनी भी बावड़ियाँ हैं उन सब की बारे में हम डिटेल से जानेंगे अंत में। तो तापी बावड़ी जोधपुर में, और ये बावड़ी जोधपुर शहर की बावड़ियों में सबसे लंबी बावड़ी है, ध्यान रखना। जोधपुर शहर में जितनी भी बावड़ियां हैं उनमें सबसे लंबी बावड़ी है तापी बावड़ी।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये लो, ये प्रश्न आ गया जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। खरबूजा बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है बाड़मेर, बी है बीकानेर, सी है जोधपुर, डी है चूरू। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी, सी होगा जोधपुर। खरबूजा बावड़ी तो जोधपुर में स्थित है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या ग्यारह, राजा राम की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है अजमेर, बी है धौलपुर, सी है सवाई माधोपुर, डी है जोधपुर। तो राजा राम की बावड़ी जोधपुर में स्थित है। इसका सही उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या बारह, हाड़ी रानी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? इस बावड़ी के बारे में प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। ए है टोंक, बी है दौसा, सी है कोटा और डी है जयपुर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए टोंक, यानी टोडा राय सिंह टोंक में हाड़ी रानी की बावड़ी स्थित है, टोडा राय सिंह टोंक के अंदर। प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने, धाबाई जी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ए है बूंदी, बी है प्रतापगढ़, सी है जालोर, डी है भीलवाड़ा। तो धाबाई जी की बावड़ी तो नानकपुरिया बूंदी के अंदर स्थित है। नानकपुरिया बूंदी इसका सही उत्तर होगा। रानी जी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? रानी जी की बावड़ी से संबंधित एग्जाम में भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है। मिलान के लिए पूछ लिया जाता है, चार बावड़ियां दे दी जाती है और पूछ सामने जिले दे दिए जाते हैं कि इनमें से कौन सा युग्म गलत है। तो रानी जी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? इसका सही उत्तर होगा ए बूंदी। रानी जी की बावड़ी तो बूंदी में स्थित है। और ये पूछा जाता है कि जो रावराज अनिरुद्ध सिंह की रानी, अनिरुद्ध सिंह की रानी नाथावती के द्वारा सोलह सौ उनसत्तर में इसका निर्माण करवाया गया और ये सबसे लंबी बावड़ी है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रानी जी की बावड़ी बूंदी के अंदर है। इसका निर्माण अनिरुद्ध सिंह की रानी नाथावती के द्वारा सोलह सौ उनसत्तर में करवाया गया और ये सबसे लंबी बावड़ी है। यदि सबसे लंबी बावड़ी पूछा जाता है तो वो रानी जी की बावड़ी है और इसकी गणना एशिया की सर्वश्रेष्ठ बावड़ियों में की जाती है। एशिया महाद्वीप की सर्वश्रेष्ठ बावड़ियों में रानी जी की बावड़ी की गिनती की जाती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या पंद्रह है, बड़गांव की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? बड़गांव की बावड़ी ए है कोटा, बी है झालावाड़, सी है बूंदी, डी है भरतपुर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए कोटा। बड़गांव की बावड़ी तो कोटा में स्थित है।
इस बावड़ी का निर्माण कोटा के शासक शत्रुसाल की पटरानी यानी महारानी जादौन ने करवाया था, ये ध्यान रखना। बड़गांव की जो बावड़ी है कोटा में, इसका निर्माण करवाया था वहाँ के शासक शत्रुसाल की पटरानी जादौन के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। अब हम सभी बावड़ियों के बारे में डिटेल से जानते हैं। इसके पहले मैं कुछ और महत्वपूर्ण बावड़ियों के बारे में चर्चा करेंगे। शीला तथा पन्ना मीणा की बावड़ी, पहले हमने पन्ना मीणा की बावड़ी पढ़ी थी, आमेर जयपुर में है। अब पूछा गया शीला तथा पन्ना मीणा की बावड़ी, तो ये बावड़ी अजमेर में, इसका भी ध्यान रखना। जो ये बावड़ी है इस पर मैं भी गया हूँ इस बावड़ी को देखने के लिए। तो तोरण बावड़ी में यहाँ पर हाथियों, गणेश, विष्णु तथा सरस्वती की इस प्रकार की बहुत सारी इसमें प्रतिमाएं उकेरी गई है इस बावड़ी के अंदर। अगला है आजमगढ़ व भानगढ़ बावड़ी, तो आजमगढ़ आजमगढ़ व भानगढ़ बावड़ी अलवर में है। और परचा बावड़ी, परचा बावड़ी से संबंधित प्रश्न भी पूछा जाता है, तो परचा बावड़ी तो अपनी जैसलमेर में है, ये ध्यान रखना। अब हम डिटेल से जानते हैं कि कौन सी बावड़ी कहाँ पर है। बूंदी में निम्न बावड़ियाँ स्थित है। बूंदी में कौन कौन सी बावड़ियाँ उनके बारे में जानते हैं। बूंदी में बहुत सारी बावड़ियाँ यानी सर्वाधिक बावड़ियाँ बूंदी में ही है कहीं है तो गुलाब बावड़ी बूंदी में है, चंपा बाग की बावड़ी भी बूंदी में है। यानी कि ये बावड़ी गर्मी में शीतल जल के लिए प्रसिद्ध है। ध्यान रखना, गर्मी में ठंडे जल के लिए कौन सी बावड़ी प्रसिद्ध है तो चंपा बाग की बावड़ी प्रसिद्ध है। कहाँ पर है? बूंदी में है। ये जितनी भी बावड़ियाँ हैं ये सब बूंदी में है। साबुननाथ की बावड़ी, तो साबुननाथ की बावड़ी भी कहाँ पर है? साबुन नहीं है, साबु है सिर्फ, ये मिस्टेक है, साबुनाथ की बावड़ी है। तो साबुनाथ की बावड़ी भी बूंदी में। मेघनाथ की बावड़ी, तो मेघनाथ की बावड़ी बूंदी। और व्यास बावड़ी, तो व्यास बावड़ी भी बूंदी। और एक व्यास बावड़ी जोधपुर में भी है, ये भी ध्यान रखना। और जो ये व्यास बावड़ी है बूंदी में, इसका एक दूसरा नाम है डमरा बावड़ी भी इसे कहा जाता है। मान मासी बावड़ी, तो मान मासी बावड़ी कहाँ पर है? ये भी बूंदी में है। और नाथ की बावड़ी या नाथों की बावड़ी ये भी बूंदी में है। और श्याम बावड़ी भी बूंदी में है। दीवान की बावड़ी, पठान की बावड़ी और माता की बावड़ी, ये सब बावड़ियाँ बूंदी में है। बाल चंद पाड़ा की बावड़ी, ये ध्यान रखना, बालचंद पाड़ा की बावड़ी ये भी बूंदी में है।
इसके अलावा बूंदी में गुलाब बावड़ी भी है, गुलाब बावड़ी बूंदी में और गुला या गुलाब बावड़ी भी बूंदी में। इसे गुलाब बावड़ी भी कहा जाता है, जो गुल्ला गुलाब बावड़ी है। ये बावड़ी कुंडली के आकार की बावड़ी है, यानी कि ये दिन के तीसरे पैर में अपने आप ही पानी से भर जाती है। जब तीसरा पैर आता है दिन का, तो जो ये गुलाब बावड़ी है बूंदी में, ये अपने आप ही पानी से भर जाती है। अब पढ़ते हैं जोधपुर की बावड़ियाँ कि जोधपुर में कौन कौन सी बावड़ियाँ स्थित है। जोधपुर में है जलाप बावड़ी, जोधपुर में जलाप बावड़ी, नई सड़क बावड़ी, मंडोर की बावड़ी, गोरुंदा की बावड़ी, धाई बावड़ी, धाई बावड़ी जोधपुर में, ईदगाह की बावड़ी भी जोधपुर में, हाथी बावड़ी तो हाथी बावड़ी जोधपुर, शिव बावड़ी ये भी जोधपुर में, और पांचवा मंजीसा बावड़ी ये भी जोधपुर में है, और राम बावड़ी भी जोधपुर में, रघुनाथ बावड़ी जोधपुर में, एक चट्टान बावड़ी ये भी जोधपुर में। ये जितनी भी बावड़ियाँ मैं आज आपको बता रहा हूँ, ये आप अभी वीडियो को रोककर किसी जो भी आपके पास नोटबुक है उसके अंदर आप लिख लेना और इसका एक दो बार अभ्यास करना। बिल्कुल सरल है इनको याद करना, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं। अपनी खुद ही ट्रिक बना लेना इसमें। मेरी ट्रिक तो खुद की है वो, उसमें तो आपको समझ में भी नहीं आएगा किस प्रकार से मैंने बनाई है। अब देखते हैं झुंझुनू की बावड़ी। तो झुंझुनू में है खेतानू की बावड़ी, खेतानू की बावड़ी झुंझुनू में है, और तेणदास की बावड़ी तो ये भी झुंझुनू में है, तुलसानू की बावड़ी भी झुंझुनू में है। इस प्रकार हमने जितनी भी बावड़ी हैं महत्वपूर्ण उन सब के बारे में डिटेल से चर्चा की। यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करके इसमें जोड़ें अपने चैनल से, ताकि अपना परिवार बहुत बड़ा हो। हमने इतनी बावड़ियों के बारे में चर्चा की, तो इन बावड़ियों के निर्माण में जो सर्वाधिक योगदान रहा है वो किसका रहा था? वो रहा था बंजारों का। और जो कवि कालिदास थे उन्होंने अपनी पुस्तक जो मेघदूत, उस मेघदूत में यक्ष द्वारा अपने घर के भीतर बावड़ी का वर्णन किया गया है। मेघदूत के जो कालिदास का मेघदूत है उसके अंदर भी बावड़ियों का में वर्णन मिलता है। इसके अलावा जो अब अब्बा नेरी की जो बावड़ी है दौसा में, और जो ओसिया की बावड़ी है, ओसिया की बावड़ी जोधपुर में है, और जो भीनमाल की बावड़ी मैं बताया बताना भूल गया आपको, जो भीनमाल की बावड़ी है वो है जालोर में, ये भी ध्यान रखना, भीनमाल की बावड़ी है जालोर में।
जो ये तीनों बावड़ियाँ हैं, आभानेरी की, ओसिया की और भीनमाल की, इन तीनों बावड़ियों में भीतरी आवास आज भी देखे जा सकते हैं, यानी अंदर रहने के लिए भी आवास भी और बनाए गए इन बावड़ियों में। और वैसे बावड़ी का मूल नाम देखें तो उसका मूल नाम है वापी, जिसे अंग्रेजी में स्टेप वेल यानी सीढ़ियों वाला कुआं भी बावड़ी को कहा जा सकता है। कई बार बावड़ियों का प्रकार भी पूछा जाता है, तो बावड़ियाँ भी अलग अलग प्रकार की होती है। तो जो अपराजित में पर्चा के अध्याय चौहत्तर में बावड़ियों के चार प्रकार बताए गए हैं। पहला है नंदा, इसमें एक द्वार तथा तीन कूट होते थे। बावड़ियाँ मनोकामनाएं इसमें पूर्ण करती थी, यानी बावड़ियाँ क्या करती थी, मनोकामनाएं पूर्ण करती थी। दूसरी बावड़ी का प्रकार है भद्रा। भद्रा क्या होती है, दो द्वारों एवं षटकूट वाली एक सुंदर बावड़ी को भद्रा होती है। और जया, देवता के लिए भी दुर्बल बावड़ी, जया में तीन द्वार तथा नौ कूट होते थे। और चौथी बावड़ी है, प्रकार है, वो है सर्वोन्मुख बावड़ी, यानी इसमें चार द्वार तथा बारह सूर्यकूट होते हैं। तो इस प्रकार हमने बावड़ियों के बारे में आज के इस टॉपिक में चर्चा की। यदि इस वीडियो को आपने ध्यान से देखा है, अपना दिमाग एक जगह स्थिर रख के, तो मैं एक प्रश्न पूछता हूँ इन्हीं बावड़ियों में से, उसका मुझे आपको जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं इसका सही डिटेल के साथ जवाब कौन देता है। एक मैंने चर्चा की थी हमने तापी बावड़ी की, तो तापी बावड़ी कहाँ पर स्थित है, इसका आपको उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में देना है। आज शाम को महिला और बाल अपराध का राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल टॉपिक जिसका अगला पार्ट आएगा, उसको ज़रूर देखना आप, लाभ उठाना ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि परीक्षा में इस बार एक भी नंबर कटने की कोई गुंजाइश पैदा ना हो। हमारा जो मिशन है, टारगेट है, घर घर, गांव गांव, घर घर तक शिक्षा पहुंचाना निःशुल्क, वो पूरा हो। धन्यवाद, जय हिंद। मिलते हैं हम अगली क्लास में।